देश की सुस्त होती जा रहे ही किसान आंदोलन को धार देने के लिए अब किसान नेता राकेश तकैट राजस्थान में एंट्री लेने जा रहे हैं जी हा भारती किसान यूनियन के राज़टी प्रवक्तार आकेश तकैट सहीत अनिकिसान नेता आज अलवर आएंगे बता दें यहां पर रहुर गाने उनका स्वागत करेंगे वे यहाँ पर लक्षपरगर इलाके के जाटला गाव में आज होने वाली किसान महापंचायत पर शिर्कत करेंगे आपको बताते भारते किसान यूनियन के राजगर तहसील अध्यक्ष धनपाल मीडा और प्रदेश महामंतरी भुपेश सिंग बल्यान ने बताया कि महापंचायत दुपेर करीब दो बजेश शुरू होगी वह इसमें आसपास के हजारों किसान शामिल होंगे आपको बताते दूसरी तरफ जल्दी प्रदेश की शेखवाटी इलाके में भी बड़ी किसान पंचात आयूजित करने के तयारी में है और ऐसे कयास लगाया जा रहे है कि राहुल गांदी और राकेश्ट कैट साथ में जनसभा को संबोदित कर सकते हैं आपको बताते इसको लेकर हाली में सिकर्जिला मुख्याले पर इस जाट बोर्डिंग में सिकर्जिला मुख्याले पर किसानों के बड़ी महापंचायत का आयूजित किया जाएगा इसमें किसान नेता राकेश्ट कैट के साथ मद्वदेश और रास्टी इस्तर के नेता शिर्कत करेंगे साथ ही राहुल गांदी भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे वही बैटक में महापंचायत के रूप रेखा और उसकी तयारियों को लेकर भी चर्चा की गई आपको बतादे महापंचायत की तारीक अभी तयारिय ने की गई है जिसकी जल्दी खोश ना कर दी जाएगी वही सीकर्ज लेके खंडेला में कॉंग्रिस कारेकाले में बुदवार को किसानों की समर्थर में कॉंग्रिस की ओर से जंसमेलन आयूजित किया गया इस में राहुल गादी ने शिर्कत के और यहाँ पर जंप कर बयान बाजिया की इस दोरान किसान आंदोलन में भाग लेकर लोटे खंडेला आंदोलन के दोरान अपनी जान गवाने वाले किसानों को ब्लॉक कॉंग्रिस कमीटी की ओर से दो मिनट का मौन रखकर शद्धांजली दी गए बताते जंसमेलन को संबूदित करते हुए पंचायच सीमित प्रधान डॉक्र गिर्जास सिंग प्रधानमंत्री की ओर से इस संसत में दे गए बयान को दरफा के पूर बताया उन्होंने कहा कि अपने अधिकारों के लिए संकर्ष किसानों को पीम मोदी ने आंदोलन जीवी बता कर अपमानित किया है कॉंग्रिस पार्टी की ओर से आयोते इस जन सम्मिलन को खंडेला नगर पालिका अध्यक्ष याकुब मलन और व्लॉक कॉंग्रिस कमीटी अध्यक्ष बदिनायान सैनी और एडवोकेट राजिन धाकर सहीत काईकिसान नेताओन इस संबोधित किया व्याब इसे मना जा रहा है कि राकिश थी कै तो राहूल गांदी साथ आकर मिलकर ट्राक्टर रैली निकाल सकते है ब्योर रेपोर्ट, SPN 9 News